लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। अरे लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। जब तक नरेंद्र मोदी जी इस योजना को वापस नहीं लेते हैं, पूरा बिहार का विश्वविद्यालय बंद रहेगा।
Bihar Inshots देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ मिराज मलिक। अभी हम मौजूद हैं पटना विश्वविद्यालय में। आपको बता दें कि यहाँ तालाबंदी की जा रही है। तालाबंदी इस वजह से की जा रही है कि जिस तरह से केंद्र सरकार ने सेना बहाली को लेकर एक स्कीम पास किया है, अग्निपथ स्कीम, उसको लेकर पूरे भारत में जो है हर जगह आगजनी हो रही है, हर जगह प्रदर्शन हो रहा है इस स्कीम के खिलाफ। अभी हम मौजूद हैं Patna University में। आपको बता दें कि यहाँ पे भी छात्र जो है लगातार इसके खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं, लगातार इस, इस स्कीम को वापस लेने की बात कर रहे हैं। क्या कुछ कर रहे हैं मनीष यादव, सुनिए।
मोदी जी को कि जब तक आप इस योजना को वापस नहीं लीजिएगा, जब तक आप छात्रों से फर्जी एफ आई आर वापस नहीं लीजिएगा, जब तक छात्रों पर से फर्जी एफ I R वापस नहीं लिया जाता है, जब तक छात्रों को रिहा नहीं किया जाता है, और जब तक नरेंद्र मोदी जी इस योजना को वापस नहीं लेते हैं, पूरा बिहार का विश्वविद्यालय बंद रहेगा। इस कड़ी में हमने आज पटना विश्वविद्यालय को पूर्ण रूप से बंद किया है। स्पष्ट कर रहे नरेंद्र मोदी जी, हमें जवाब चाहिए कि चार साल के बाद बिहार का छात्र, नौजवान, बेरोजगार युवा क्या करेगा? मातृभूमि की सेवा करने वाला, रक्षा करने वाला, आपके अपर डकैत, रेपिस्ट, मर्डरर, अपराधी प्रवृत्ति के जो नेता है उसकी रक्षा में जाएगा, उसकी सुरक्षा में जाएगा? अगर है हिम्मत नरेंद्र मोदी जी, आप तो डर के बिल में घुस गए और तीनों सेना प्रमुखों को आपने आगे कर दिया। आप जी एस टी लाएं, आप नोटबंदी लाएं, आप कृषि बिल लाएं, आप सी एन आर सी लाएं, आप आए थे दिल की बात में, क्यों हिम्मत नहीं हुई दिल की बात में आने की आपकी? एकदम नरेंद्र मोदी जी पूरी तरह से बैकफुट पे आ चुके हैं। आपके कैमरा और चैनल के माध्यम से छात्रों से अपील करेंगे, डटे रहना है। जन अधिकार छात्र परिषद और पप्पू यादव आपके साथ कदम से कदम मिलाकर सड़कों पे हैं। और एक बात समझ लीजिए कि जो उम्र का संशोधन इस योजना में किया गया है, एक हार है बी जे पी की। एकदम बी जे पी कार्यालय के आगे धरना प्रदर्शन में बैठिए, वहीं सोइए, खाइए, पीजिए। हम लगातार अपील कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी जी तो डर चुके हैं, अगर नहीं डरे होते तो तीनों सेना प्रमुखों को आगे नहीं करते हैं। एकदम एक सवाल, चार साल बाद हम कहाँ जाएंगे, हमारा परिवार कहाँ जाएगा, हम मरेंगे, जिएंगे, क्या करेंगे? नरेंद्र मोदी जी, आप जो सेना को निजीकरण करने में लगे हुए हैं, आप क्या सोच रहे हैं? आपके सहयोगियों ने तो पूरा एयरपोर्ट खरीद लिया, बैंक खरीद रहे हैं, एल आई सी खरीद रहे हैं। एक बात समझिए, निजीकरण सेना का हो रहा है, सुरक्षा व्यवस्था का निजीकरण हो रहा है।
अंबानी और अडानी बड़ी संख्या में देश के संपत्तियों को खरीद रहा है, उसकी सुरक्षा के लिए उन्हें बड़ी सेना की जरूरत है और उसी जरूरत के चलते इस तरह की योजना लाई गई है। सेना का निजीकरण किया जा रहा है ताकि जो सेना मातृभूमि की रक्षा के लिए लड़ाई लड़ा है, उस सेना अब इनके जो अंबानी अडानी होंगे, इनकी कंपनियां होंगी, उसकी सुरक्षा में इनके बाल बच्चे जब गाड़ी से उतरेंगे तो सेना के जवान उनके गाड़ियां खोलेंगे, उनको सल्यूट मारेंगे। ये पूरी तरह से सेना को प्राइवेटाइजेशन की ओर ढकेलना चाह रहा है नरेंद्र मोदी। ऐसा नहीं होने देंगे, जब तक सांस है तब तक सरकार के खिलाफ लड़ते रहेंगे।
आगामी क्या क्या आपका?
लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। अरे लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।
तो आपने साफ तौर पे सुना, मनीष यादव का साफ तौर पे कहना है कि जल्द से जल्द सरकार को इस स्कीम को वापस लेना होगा। सरकार जो है छात्रों के साथ लगातार खिलवाड़ कर रही है। जिस तरह से छात्रों जिस तरह से स्कीम निकाला गया है, चार साल में जो है आप रिटायरमेंट ले लेंगे तो क्या फ़ायदा होगा। और बहुत सारे ऐसे नेताओं का भी कहना है, बीजेपी के नेताओं का भी कहना है कि हम उनको सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी देंगे। यही सारे मुद्दे पे मनीष यादव ने भी कहा और लगातार जो है छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं। पटना विश्वविद्यालय के सामने साफ तौर पर तालाबंदी कर चुके हैं। अब देखना यह है कि सरकार इस स्कीम को कब वापस लेती है और कब नहीं। इसी तरह की तमाम बड़ी खबरों के साथ हमारे साथ जुड़े रहें। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।